लो एवरीवन वेल्कम पैक टू माई यूटूब चैनल लेट्स डिसकस तो फ्रेंड्स आप सभी के लिए क्लास 10 सब्जक्च विज्ञान और वाक्षिट नंबर 51 डिसकस करेंगे और यह वाक्षिट आपका 4 अफ नेवंबर 2020 के लिए होगा तो विद्यार्थी का नाम कक्षा ध्यापा का नाम फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे नेए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब केजिए और वेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन की दवाईए ताकि आपको लेटिस्ट नोटिफिकेशन मिल पाए इस चैनल पे आप सभी के लिए एक से दो दिन पहले वाक्षिट की सॉलूशन प्रोवाईड कर दी जाती है क्योंकि आप क्लास टेंथ के स्टुडेंट है और आपको समय मिलना चाहिए स्टडी के लिए और आप आई होप आप स्टडी को अपने स्टडी को बूस्ट अप कर रहे होंगे और कर रहे हैं ठीक है दोस्तों तो इसलिए करके मैं आप सभी के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ अभी भी दो गुरा बज रहा है रहा तो और मैं आप सभी के लिए बहुत महनत कर रहा हूँ ताकि आप लोग ये बॉक्सित का टेंसन ना ले और आपने पढ़ाई को बहतर तरीके से कर्टिन्यू करें ओके फ्रेंड्स और पढ़ाई में कहीं भी दिक्कत हो तो आप मुझसे संपर कर सकते हैं तो आईए डिसकस करते हैं इसे अनुबान जीक्ता है जैब विकास जैसा कि जैब विकास आपको पढ़ना नहीं अनुबान सिकता आएगा और इस बाग डेड़क्ट हो चुका ये वे डिलीटेट है पार्ट मेंडल के परियोग मेंडल का परभाविता का नियम मेंडल का पिर्थिकरन का नियम है मतलब एक संकर क्रोस किया था उन्होंने मेंडल ने जो क्या क्या था आपको पता है जो मेंडल जब उन्हों बान सिखता कि पिता जो जौन क्रेगर मेंडल को माना जाता और इन्होंने मटर के बीच से एक्सपेरिमेंट किया था और करने के बाद इन्होंने क्या क्या पाया उसके बारे में हम दिस्केस करेंगे मेंडल ने मटर के उन पौधों के विकलपी लक्षनों का उप्यों किया जो अस्तुर रूप से दिखाई देते थे उन्होंने विकल्पी लक्षनों के साथ पौधों का संकरन किया और पहली पीड़ी और दूसरी पीड़ी की संतती का अध्यन किया और विकल्पी लक्षनों वाले पौधे के अनुपातों की गनना की अब देखिए मेंडल का परियोग क्या था आईए इसे डिसकस करते हैं दोस्तों और ये मेंडल का परियोग को आपको चानना बहुत जरूरी है और इस वर्क्षिट में जो भी दे जा रही है इसका जो आपके पास जो आपको कुछ कोस्टन से उससे आपके ये वर्क्षिट कम माता-पिता के गुन उनके बंसज तथा कैसे कैसे पहुंचते थे इस रहसे का अनावरन किया उन्होंने देखा जो बंसज के जैसे माता-पिता के गुन उनके बंसज यानि बच्चों पे उनके पेड़ी दर पीड़ी कैसे transmit होते हैं मेंडल नहीं अब लोकन किया कि उसके बगीचे में लगे मटर के पौधे के गुन उनके माता प्ला के गुन का मिसरन नहीं है बगीचे में पौधे में अगर गुनों नहीं ये देखा जो बगीचे में पौधे लगा और अगहन अध्यान करने के प्रेथ किया और उसने मटर के पौधे के साथ अपने प्रेक्शन को करना निश्चे कि और ताकि वह जान पाए कि यह गुन किस प्रकार अगली पीडी तक पहुंचता है मेंडल ने 30,000 मटर के पौधे पर अगली कुछ बर्षों तक क्या किया प्रेक्शन किया यह पूछा जाता है मेंडल ने कितने पौधे पर किया तो 30,000 ठीक है तो 30,000 मटर के पौधे पर इन्होंने अपना प्रेक्शन किया या उन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया मेंडल ने दो मटर के पौधे के लिए एक जिनके फूलों का रंग बैगनी था और दूसरा जिनके फूलों का रंग शफेता दोनों के बीच परागन द्वारा शंकरन कराया सफेत और एक फूलों का रंग क्या था शफेता एक बैगनी दोनों के बीच के आप परागन के दोरा किया क्या उसका शंकरन कराया गया तो अगली पीडी एक बन जनरेशन में सभी पूधे में बैगनी रंग के फूल प्राप्त हुए कैसे जब वो मटर के पूधे के लिए फूल का रंग बैगनी और दूसरे फूल का रंग सफेत रखा तो कैसा बैगनी रंग का हुआ प्रतु जब उनका संकरन सो प्रागन द्वारा कराया गया तो एक पीडी में लगवग तीनो भाग वैगनी फूलो वाले और एक भाग शफेत फूलो वाले पूधे पाए गये जिनका लगवग तीन अनुपात बहन कहते हैं एक में हूँ था अब ये गूगल से सूर्च से लिया गया है दोस्तो ये क्या देखिए ये जिस एक्सपेरिमेंट कैसे किया गया है अब गूगल पर भी जाके इसे देख सकते हैं अब देखिए मेंडल का परभाविता का नियम क्या है ये बहुत इंपोटेंट है ये आपके एक्जाम में आ से एक बिन पहले भी कर लेंगे वो 100% जाएगा जब समरुप जोरी में दो गुनसुत्र अलग-अलग होते हैं अर्थात एक परभावी होता है तो अन्य परभावी लक्षन होते हैं परस्वर बिरोधी लक्षन वाले पौथे के भी संकरन करवाया जाता है तो उनकी संतती में बिरोधी लक्षनों में से एक परभावी लक्षन परदर्शित करता है और दूसरा और परभावी लक्षन परदर्शित नहीं होता है और परभावी लक्षन छीपा रहता है और उसी तरह अगली पीढ़ी में अस्थानांदरित हो जाता है यह परभावी लक्षन तभी अप लेगन रंग के फूल या अपने पीधी में क्या करते हैं अपनी पीधी में अपने आपको परदर्शित कर पाते हैं और परभावी लक्षन क्या होता है दोस्तों ये पूछा जाता है वन मांक्स में परभावी लक्षन क्या होता है और और परभावी लक्षन क्या होता है तो मेंडल का प्रित्रकरन का नियम यह कहता कि जब एक जीब अपने गुनों को अस्थरनांतरित करता है तो उसे के बंसज अपने माता वा पिता दोनों से उस गुन को लक्षन एक प्राप्त करता है। केबल परभावी लक्षन ही परदरसित हुआ था उसने अगली पीड़ी में परभावी बहा परभावी दोनों ही परकार के लक्षन यानी थिरी अनुपाद वन जो जीसों जीनो टाइप कहते हैं कि अनुपाद में परदरसित किया था ओके फ्रेंट्स तो आईए अब इसके से मारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल पाए और आप एक से दो दिन पहले वाक्षिट के सलूशन करके आप अपने स्टडी को बहतर तरीकी से कंटिन्यू करते रहें ठीक है दोस्तों देखिए परभावी लक्षन वह लक्षन जो म अपना परभाव दिखाता है परभावी लक्षन होता है यह सम्यूगमजी तथा बिशम यूगमजी दोनों अवस्था में अपना परभाव दिखाता है और परभावी लक्षन होता है दोस्तों बहल लक्षन जो मेंडल की संकरन में पर्थम पीड़ी में अपना परभाव न अब आपको ले चलते हैं कोस्साने से केंड कि ओर ऑशने से कहना यहां देखे पुरिफ्करन के नियम को दिखाने के लिए एक संकर क्रोस का चित्र बंअइएं थे 찰ल Billboard यह आपके जो है ना आपके पास support material होगा उसमें भी दिया हुआ है इसे आपको क्या करना है एक संकरन इसे इन्होंने कैसे किया था ठीक है यहां देखे लंबा लंबा पौधा है डेवल्टी चोटा है तो बौना पौधा है ठीक है तो इन दोनों के साथ इन्होंने जब किया तो यह पाया बौना और लंबा और बौना पाया जब इनका इसका जो इसके साथ किया तो यह लंबा ब भूबा पूधा है इसे लंबा पूधा इसमे के इसमाल टी टी आ गया ठीक है तो इसको आपको अच्छे से बना लेना है आई अबको समझ्छ में आ रहा होगा अब हम question number next भी चल ले हैं question number अब हम third discuss करेंग question number third है विसम युगम जी को परिभासित कीजिए विसम युगम जी को परिभासित कीजिए तो आईए दोस्तों इसे परिभासित करते हैं विसम युगम जी विसम युगम जी यदि एलील के जोरों में दोनों एलील अलग-अलग होते हैм तो इसे भिस्म योगम्जी कहते हैं जैसे क्याप्टर यानि बटॉल और बौना या आर आर या UNDर भाई ठीक है दोस्तोorg इसको आपको लिखना है अगर हमारे चनल को ने ही तो हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक चीज़ और वैल आइकन को प्रेस कीज़े ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिशन मिल पाए ओके फ्रेंड्स आई आप कोश्चन नमबर फोर्थ करते हैं एक लक्षन बन सा नोगत हो तो सकता है प्रन्तु ब्यक्त नहीं इस कथन की पुष्टी कीजी देखे दूस्त एक लक्षन बन सा नोगत तो हो सकता है प्रन्तु ब्यक्त नहीं किया जा सकता उदारन के लिए मेंडल ने सुध लंबे और सुध बौने मटर के पौधे का चेन कर संकरन कराया था तथा पर्थम PDA1 प्राप्त किये पर्थम PDA1 में सभी पौधे लंबे थे जबकि दूती पीड़ी में लंबे और बौने पौधे का अनुपात लगवग थिरी अनुपात बन था और दूसरा लक्षन लक्षन ये पीड़ी है दूसरा लक्षन जो है न दोस्तो F2 है ये क्या है ये दूसरा लक्षन केबल नहीं ये कुछ नीए दूसरा लक्षन ने केबल एक पैत्रिक जन के लक्षन ही दिखाई देता है परन्तू केबल लंबाई बाला लक्षन ही वैक्त किया जाता है ओके फ्रेंड्स तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकिशन मिल पाए ओके फ्रेंड्स थेंक्यू थेंक्स एलोट फॉर वाचिंग थेंक्स